दोस्तों बोर्ड में एक क्वेश्चन सबसे ज्यादा चलता है, अगर आप नीचे कमेंट करोगे तो मेरा नेक्स्ट वीडियो उस क्वेश्चन के ऊपर रहेगा कि थ्री और फोर मार्क्स के क्वेश्चन सर कौन सा प्रैक्टिस करूँ, क्योंकि अगर आप इवन प्रॉब्लम सेट भी पूरा का पूरा प्रैक्टिस कर लो फिर भी वहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस नहीं रहते। क्वेश्चन वो एक्चुअल में कहाँ से आता है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि अगर आप देखोगे 2022, 2023, 2024 हर एक BOARD EXAM में जो मैंने क्वेश्चंस दिए थे वही सेम क्वेश्चंस BOARD EXAM में आए। उसके वीडियोस अवेलेबल है हमारे चैनल के ऊपर, तो अगर आप नीचे कमेंट करोगे तो जरूर मैं उसके ऊपर भी बात करने वाला हूँ। अब देखो दोस्तों, इस वीडियो में मैं बताऊँगा कि ज्योमेट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन से हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट उसके अंदर टॉपिक्स कौन सा है, टारगेट 40 आउट ऑफ 40। तो दोस्तों देखो, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप बात कर रहे हो तो मैं सबसे पहले आपको ना कौन से लेसन को कवर करना चाहिए। पहला सबसे पहले आपको ना पाइथागोरस थ्योरम कवर करना चाहिए, lesson number second. Pythagoras theorem आप आराम से दो से तीन घंटे के अंदर पूरा का पूरा सम सॉल्व कर सकते हो। सर इसके अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन कौन से हैं? देखो ज्योमेट्रिक मीन के ऊपर आपका फोकस होना चाहिए। पाइथागोरस के इजी सम्स इसके ऊपर पूछे जाते हैं, जहाँ पे हो सकता है वो आपको वन साइड अदर साइड दे, हाइपोटेनियस पूछे। और थर्टी सिक्सटी नाइनटी के ऊपर जो क्वेश्चन है दोस्तों, थर्ड वाला क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड दोस्तों इसके अंदर प्रूफ वाले सम्स हैं, सेकेंड लास्ट uh, या थर्ड लास्ट प्रूफ है, वो एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो ऐसे जो टॉपिक्स हैं उसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इवन मैं एक वीडियो ऐसा बनाने वाला हूँ जहां पे मैं स्पेसिफिक सम भी आपको बताने वाला हूँ कि ये ये सम आपको सॉल्व करना है। अभी बस आप टॉपिक सुनो। अपोलोनियस के ऊपर आपको सम पूछे जाते हैं, तो ऐसे तीन से चार सम्स अगर आप सॉल्व करते हो तो ये टॉपिक आपका कवर हो गया। नेक्स्ट हमें कौन सा कवर करना चाहिए दोस्तों? नेक्स्ट आपका टारगेट होना चाहिए कंस्ट्रक्शन के ऊपर, जो आपका लेसन नंबर फोर है, जहां पे कंस्ट्रक्शन के अंदर दोस्तों आपको कौन से टॉपिक पे फोकस करना है, जिसको मैं कटलेस टाइप बोलता हूं। अगर आपने मेरे वीडियोस को देखा होगा, कटलेस टाइप का एक सम कंफर्म दोस्तों आता है फोर मार्क्स के लिए। इवन आपके प्रीलिम्स में भी आएगा, आपके हाफ ईयरली का जो आपका एग्जाम होने वाला है उसके अंदर भी आपको दिखाई देगा। तो कटलेस टाइप पे जिंदा मतलब बहुत ही अच्छे से करना है। और अगर आप 4.2 एक्सरसाइज पे आओगे तो जहां पे एट अ डिस्टेंस वाला जो सम है दोस्तों बहुत बार पूछा गया है, एट अ डिस्टेंस और विदाउट यूजिंग सेंटर, मतलब बस आपको इसके अंदर कोई भी चार सम सॉल्व करना है। मेरा नेक्स्ट वीडियो आएगा, मैं वो बताऊँगा कि चार सम कौन से सॉल्व करना है। बस आप नीचे कमेंट करो कि आपके, जो आपका हाफ टर्म का जो पेपर होने वाला है उसमें कौन कौन से ज्योमेट्री के लेसन आ रहे हैं। मैं उसका एक ही बार में पूरे के पूरे क्वेश्चंस बता दूँगा, बस उतने क्वेश्चंस करके जाओ, देखो पूरे मार्क्स मिलेंगे। एंड दोस्तों नेक्स्ट टारगेट आपका lesson number fifth coordinate geometry पे रहना चाहिए। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के अंदर आपका जो फोकस है दोस्तों, देखो first exercise first practice set जो है उसका पूरा का पूरा डिस्टेंस फॉर्मूले पे है। सेकंड अगर आप प्रैक्टिस सेट के ऊपर जाते हो तो सेकंड प्रैक्टिस सेट दोस्तों उसके अंदर तीन फॉर्मूलेज हैं, जहाँ पे अगर आप देखोगे section formula, mid point formula, centroid formula. Mid और सेंट्रॉइड फॉर्मूला बहुत ही ज्यादा फेमस है, और सेक्शन फॉर्मूला में के वाला जो सम है, फाइंड के, फाइंड रेशियो, बस। और उसके लास्ट में जो तीन सम है, BOARD EXAM लगातार नहीं पूछ रहा है, पर हो सकता है कि इस बार वो पूछे, जहाँ पे वो आपको बोलेंगे कि the given points divide the line segment into three equal parts, वो वाले सम्स। एंड दोस्तों इसके बाद लास्ट वाले जो एक्सरसाइज है उसमें कोलिनियर का सम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और साथ में दोस्तों उसमें के वाले जो सम है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैंने आपको टॉपिक्स भी बता दिया। अब लास्ट है दोस्तों, ये चारों अगर हो जा रहा है आपका तो आपको नेक्स्ट टारगेट दोस्तों लेसन नंबर सिक्स ट्रिग्नोमेट्री पे करना है। ट्रिग्नोमेट्री में मैं हमेशा बोला हूं कि ट्रिगो तो आपको हंड्रेड परसेंट कवर करना चाहिए। क्यों? क्योंकि आगे आपका जितना भी सिलेबस इलेवेंथ ट्वेल्थ में आएगा, इवन इंजीनियरिंग आगे आप जो भी करने वाले हो, तो वहां पे दोस्तों आपको अगर मैथ्स का पार्ट है तो उसमें ट्रिगो आपको हंड्रेड परसेंट दिखाई देगा और ट्रिगो का रोल बहुत ज्यादा होता है। तो ट्रिगो इसलिए बहुत अच्छे से आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैं आपको सजेशन दूंगा कि ट्रिगो का हर एक सम आप सॉल्व करो। ट्रिगो का ऑलरेडी मैंने नए वीडियोस का फर्स्ट एक्सरसाइज भी कंप्लीट कर दिया, practice set, second practice set भी मेरा कल परसों में आ जाएगा। तो मैंने नए वीडियोस भी पूरे के पूरे कवर किए, इवन प्रॉब्लम सेट भी मैंने लेसन नंबर फोर तक पूरे के पूरे कवर कर दिए। लेसन नंबर फिफ्थ का प्रॉब्लम सेट जल्दी मैं स्टार्ट करने वाला हूँ। तो मैं आपको बता दूंगा कि स्पेसिफिक कौन कौन से सम को आपको ये चार लेसन अगर आप बहुत अच्छे से कवर कर लेते हो तो लगभग आपका टारगेट फोर्टी आउट ऑफ फोर्टी की ओर आप बढ़ जाते हो। बाद में आपको लेसन नंबर फर्स्ट और लेसन नंबर सेवेंथ, ये जो दो लेसन है, जनरली अभी सेवेंथ तो किसी को आ नहीं रहा होगा अभी हाफ ईयरली में, लेसन नंबर वन आ रहा होगा। तो जहां पे लेसन नंबर जो फर्स्ट है दोस्तों उसके जो भी मैं यहाँ पे क्वेश्चंस कराऊंगा बस उतना क्वेश्चंस आप कर लेना। और थियरम्स अगर आप नीचे कमेंट करोगे तो मैं एक वीडियोस बनाऊंगा जिसमें बताऊंगा, फिर भी मैं कुछ थियरम्स आपको बता दे रहा हूँ, जैसे बीपीटी है, पाइथागोरस है, देन इसके बाद टेंजेंट, टेंजेंट सेगमेंट थियरम है, बाद में साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल थियरम है। हाँ ये अब सर मेन टेंशन आ रहा है कि सर सर्कल लेसन कैसे होगा, सर सर्कल लेसन, भाई सर्कल लेसन का आप मेरे ऊपर छोड़ दो। सर्कल लेसन एक बार आप मेरे से पढ़ो फिर आपको पता चलेगा। तो सर्कल का पिछले BOARD EXAM के मेरे लाइव सेशन में जाओ, मेरे सर्कल के वीडियोस हैं, बस उतने सम करके जाओ। आपके अभी के यूनिट टेस्ट जो आगे का आपका हाफ ईयरली पेपर आएगा हंड्रेड परसेंट सम उसी में से आएगा, बोर्ड में भी सम उसी में से आता है। और इवन इस बार भी मेरा अभी लाइव सेशन जल्दी ही चालू होने वाला है। और आपको मैं बता दूं कि एक फॉर्म मैं नीचे दे रहा हूं, डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म है जहां पे दोस्तों हमारा दंगल बैच हम फिर से लॉन्च करने वाले हैं। उसका क्रैश कोर्स, क्रैश कोर्स हमारा बहुत ही फेमस होता है, जो आपको अगर आपका स्टडी अभी जीरो है, जीरो से अगर आपको हीरो बनना है तो आप उस क्रैश कोर्स से जुड़ सकते हो। सबसे बड़ी बात है कि मैं उसमें पढ़ाने वाला हूँ, प्रदीप सर पढ़ाएंगे, इवन ओमकार सर, मतलब तीन बड़े लोग आपको उसके अंदर मिलेंगे। और एक ऐसा टीचर जो ऑलरेडी टॉप कर चुका है, बहुत अच्छा रिजल्ट ला चुका है, अगर वो आपको गाइड करे तो आपका रिजल्ट बहुत ज़्यादा चेंज होगा। और दंगल बैच का यही रिस्पॉन्स रहा है दोस्तों। पिछले साल बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा था, दंगल बैच से जुड़ के उन्होंने बहुत अच्छे परसेंट लाए, इवन 95, 96% तक पहुंचे। बस मेहनत करना होगा, ऐसा नहीं कि बस आप उस बैच से जुड़ जाओगे तो परसेंट आ जाएगा, ऐसा नहीं। मैं पढ़ाऊंगा बहुत अच्छा, जितनी चीजें मैं पढ़ाऊंगा विथ प्रूफ मैं बताऊंगा कि पेपर में उससे ज्यादा एक भी सम इधर उधर नहीं होगा, सेम टू सेम वैसे ही सम्स आपको दिखाई देंगे। तो ये चीज का ध्यान रखना। तो फॉर्म मैं दे रहा हूँ, फॉर्म को आप फिलअप कर लोगे। दंगल बैच इस थर्सडे को लॉन्च होने वाला है और इस थर्सडे को आपका जो दंगल बैच लॉन्च होगा दोस्तों, उसको प्रीवियस दंगल बैच के सभी वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। फिर दंगल बैच के लिए वो इनरोल हो जाएगा, तो दंगल बैच का डेडलाइन जितने तारीख को दंगल बैच चालू होगा तो वो नए बैच में ज्वाइन होने से पहले उसको प्रीवियस बैच के सभी वीडियोस, पीपीटी सब कुछ मिल जाएगा, जिससे वो अपना प्रीवियस वीडियो से बहुत सारा स्टडी कवर कर लेगा। फिर नए दंगल बैच में तो नए तरीके से दंगल करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको जुड़ना होगा तो नीचे हम फॉर्म दे रहे हैं, उस फॉर्म को आप फिलअप कर लो। और आपको मैंने यहाँ पे टॉपिक्स भी बता दिए, लेसन का सीक्वेंस बता दिया, इसी तरह से आपको अपनी चीजों को कवर करना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।